नमस्कार दोस्तों, welcome, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से RAS junction पर। मैं हूं घनश्याम और आज की कक्षा में हम आरएस मुख्य परीक्षा में पॉलिटी के आंसर राइटिंग के तीसरे भाग पर चर्चा करेंगे और एक महत्वपूर्ण जो टॉपिक है उस पर आज हम बात करेंगे, संविधान सभा की दार्शनिक पृष्ठभूमि पर। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो भी हमारी चर्चा होगी वो संविधान सभा की पृष्ठभूमि पर है, ना कि हमारे संविधान के बारे में। ठीक है, तीन टॉपिक हम अलग अलग पढ़ते हैं। एक संविधान सभा की दार्शनिक पृष्ठभूमि होता है, दूसरा टॉपिक संविधान सभा का दर्शन होता है, ठीक है, और तीसरा टॉपिक होता है हमारे संविधान का दर्शन। तो संविधान सभा का दर्शन और संविधान का दर्शन दोनों में एक अंतर है जिसे आपको समझना चाहिए। एन सी ई आर टी में आपको संविधान सभा का राजनीतिक दर्शन मिलता है, तो यहाँ पर मैं संविधान सभा की दार्शनिक पृष्ठभूमि पर बात करूंगा। दर्शन क्या होता है ये भी आपको जानना जरूरी है कि दर्शन वास्तव में कहते किसे हैं। तो दोस्तों, दर्शन दर्शाता है दृष्टिकोण को। दृष्टिकोण मतलब एक अप्रोच, एक एक तरीका या एक दृष्टि जिसको हमने किसी काम को करते समय ध्यान में रखा। उदाहरण के लिए सपोज कीजिए आप एक किसान हैं और आप खेती करते हैं। खेती करने के दौरान आपका क्या दर्शन है, क्या दृष्टिकोण है, वही तय करेगा कि आप किस प्रकार की पैदावार करते हैं। हो सकता है आप अन्न उगाते समय कुछ एथिकल बातों का ध्यान रखते हुए ये प्रयास करते हैं कि जिस अन्न का उत्पादन आप करें वो अन्न जो है लोगों के शरीर को पोषण प्रदान करने वाला हो। लेकिन दूसरी ओर कोई किसान ऐसा भी हो सकता है जो अन्न का उत्पादन करते समय दिमाग में केवल अपने मुनाफे को ध्यान में रखे और उसी के आधार पर वो काम करे। तो उम्मीद करता हूं ये जो उदाहरण है ये आपको दर्शाता है कि एक किसान जो यूरिया का अत्यधिक मात्रा में उपयोग करके उत्पादन करता है और एक किसान जो अपने घाटे को सहते हुए भी जैविक कृषि की ओर बढ़ता है, उन दोनों के दर्शन में, उन दोनों के दृष्टिकोण में अंतर होता है। तो भारतीय संविधान सभा की दार्शनिक पृष्ठभूमि पर संक्षेप में हमें चर्चा करनी है। सौ शब्दों की मैंने सीमा इसमें दी है और आपको ये डिस्कस करना है। तो मैं आपको छोटे छोटे टॉपिक्स के माध्यम से इसे बताने का प्रयास करूंगा। Briefly discuss the philosophical background of the Indian Constituent Assembly. जब हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की पृष्ठभूमि की बात करते हैं तो हम उन लोगों की बात करते हैं जो कॉन्स्टिट्यूएंट जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में थे, मतलब जिन्होंने संविधान के निर्माण में अपना योगदान दिया। आ, संविधान का मूल दार्शनिक आधार हमेशा से सामाजिक परिवर्तन को दर्शाता है। हम आज़ादी के लिए एक बहुत बड़े संघर्ष के बाद में संविधान सभा का निर्माण हमने किया था और जब हमने संविधान सभा का निर्माण किया तो हम हमेशा से चाहते थे कि हमारी जो संविधान सभा है वो जिस संविधान का निर्माण करे वो दो चीज़ों को तो कम से कम सुनिश्चित करे, और वो चीज़ क्या थी? राष्ट्र की एकता और अखंडता। राष्ट्र की पहला संप्रभुता क्योंकि हम लड़ी इसी के लिए रहे थे, और दूसरा अखंडता। तो संविधान सभा ने जब संविधान का निर्माण किया तो उनके दर्शन में, उनके कंसाइंस में ये बात थी कि हमें जो देश बनाना है, हमारा संविधान जिस देश का निर्माण करेगा वो संप्रभु होगा और वो अखंडता से परिपूर्ण होगा। ये बात उनके दिमाग में कहाँ से आई? ये बात उनके दिमाग से आई हमारे राष्ट्रीय आंदोलन से। एक लंबे संघर्ष के दौरान, अपने राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान, चूंकि संविधान सभा के अधिकतर जो व्यक्तित्व थे या जो लोग थे वे इस राष्ट्रीय आंदोलन से सक्रिय रूप से जुड़े रहे थे। तो राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान उन्होंने नेतृत्व प्रदान किया और इस नेतृत्व के माध्यम से ही उन्हें वो मूल दार्शनिक आधार मिला जिस पर उन्होंने अपने संविधान को बनाने का प्रयास किया। तो संविधान की दार्शनिक, संविधान सभा जो है, संविधान सभा की दार्शनिक पृष्ठभूमि उस राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ी हुई है जिसमें इन सभी सदस्यों ने नेतृत्व दिया था और जहां से इन्होंने उन मूलभूत बातों को भी ग्रहण किया था जो आज आपको दृष्टिगोचर होती है संविधान सभा में। बहुत सी घटनाएं हुई है, जैसे कि नेहरू रिपोर्ट दी गई नाइनटीन ट्वेंटी एट में और सप्रू रिपोर्ट दी गई नाइनटीन फोर्टी फाइव में। दोनों ही रिपोर्ट्स में जो प्रजातांत्रिक अधिकार हैं या लोकतांत्रिक जो अधिकार हैं उनकी वकालत की गई है। और प्रजातांत्रिक अधिकार की जब इन्होंने बात वहां पर कर दी तो निश्चित रूप से इनका जो है देखने को मिलता है आपको ये कहाँ, हमारे संविधान में। कैसे अधिकार? बहुत से अधिकार हैं। क्या आप व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात नहीं करते हमारे संविधान में? जी हम करते हैं। क्या हम लोगों के विचारों की स्वतंत्रता की बात नहीं करते? क्या हम न्याय प्राप्ति की बात नहीं करते? आप प्रस्तावना को पढ़ के देखिए, वो आपको दर्शाएगी, ठीक है। क्या हम अल्प जितने भी अल्पसंख्यक हैं उनको संरक्षण नहीं प्रदान करते? क्या हमने मौलिक अधिकारों को न्यायोचित नहीं बनाया? मतलब कि हमारे मौलिक अधिकार क्या न्यायालय में वाद योग्य नहीं है? ये सारी जो चीजें हैं ये प्रजातांत्रिक अधिकारों को, मतलब जहां पर व्यक्ति के, खास करके हमारी जो जनता है जिसके लिए संविधान बन रहा है, उसके अधिकारों को यहाँ पर जगह दी गई थी, ठीक है। तो दार्शनिक पृष्ठभूमि में क्या सबसे महत्वपूर्ण है? एक तो जो राष्ट्रीय आंदोलन हमारा हो रहा है उसका उद्देश्य क्या था? उसका उद्देश्य था देश की संप्रभुता को प्राप्त करना और देश के बंटवारे को रोकना। ये दोनों लक्ष्य प्राप्त करना एक दार्शनिक पृष्ठभूमि में आ जाता है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान जो जो हमने मूल्य विकसित किए थे उन मूल्यों को भी हमने यहाँ पर जगह दी है, ठीक है, खास करके प्रजातांत्रिक अधिकारों को। एक और जो चीज बहुत महत्वपूर्ण है संविधान सभा के लिए वो थी उद्देश्य संकल्प। भाई उद्देश्य संकल्प जो है उसको जब आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि वो बिल्कुल हमारी प्रस्तावना जैसा ही लगता है। तो उद्देश्य संकल्प हमें दर्शाता है कि हमारा संविधान किधर जाना चाहता है, ठीक है। तो उद्देश्य संकल्प का भी एक बहुत बड़ा योगदान यहाँ पर है।
एक और बात जो हमारी दार्शनिक पृष्ठभूमि को दर्शाती है कि संविधान को बनाते समय जो विचार आए वो क्यों आए, तो उसका कारण था संविधान में सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व। दोस्तों लगभग हर एक वर्ग को संविधान में प्रतिनिधित्व मिला, सभी वर्गों ने मिलकर के और जो है अपनी अपनी बात कही और लगभग जितना छोटे से छोटा वर्ग था उसकी बात को उतने ही महत्व के साथ में सामने रखा गया। अलग अलग वैचारिक और सामाजिक पृष्ठभूमि के लोग, चाहे वो वामपंथी हों, चाहे वे हिंदूवादी हों, चाहे वे अतिवादी हों, चाहे वे कांग्रेसी हों, हर एक वर्ग ने बड़े विस्तार से समन्वय के साथ, मैंने पिछली कक्षा में आपको बताया था कि समन्वय जो है या सर्वसम्मति जो है उसको लेकर के ही हमारे संविधान का निर्माण हुआ है। तो लगभग हर एक व्यक्तित्व जो है उसकी सोच विचार और हर एक चीज को यहाँ पर सहमति दी गई, उनको रखा गया था। तो एक लंबे विचार विमर्श के बाद ही चूंकि हर एक निर्णय को लिया गया है, सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व मिला और सभी लोगों की बातों को माना भी गया। तो ये चीज भी जो है एक बहुत महत्वपूर्ण है। एक और बात जो है वो है पश्चिमी परंपरा का प्रभाव। पश्चिमी परंपरा जो है उसका भी प्रभाव रहा। कैसे भाई? आप जानते होंगे B N Rao, B N Rao संविधान सभा के सदस्य नहीं थे, सलाहकार थे, लेकिन चूंकि ड्राफ्टिंग में उनकी बहुत बड़ी भूमिका थी और पश्चिमी संविधान कैसे निर्मित किए गए हैं, उन संविधानों में किन किन चीज़ों को महत्व दिया गया है, तो भैया हम कहते हैं ना कि हमारे संविधान पर बहुत से अलग अलग संविधानों का प्रभाव है, तो वो भी तो चीज़ घूम करके आती है ना कि दार्शनिक पृष्ठभूमि में उस दर्शन को भी लिया। जैसे कि उदारवाद की हम बात करें, आज हमारा संविधान उदारवादी है, समाजवादी है, तो क्यों है, उसके पीछे कारण क्या है? कहीं ना कहीं हमने उस दौर में उन चीज़ों को अनुभव किया था। जैसे कि रशियन क्रांति जो है, वहां से हमने समाजवाद जैसी चीज़ को लिया, हमने धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र लिया, तो वो कहीं ना कहीं से हमने दूसरे देशों की परंपराओं को भी देखा और इसके साथ साथ हमारे देश की स्थिति को भी देखा, तभी जाकर के तो ये हो पाया। तो ये भी जो दार्शनिक पृष्ठभूमि है हमारी संविधान सभा की, उसमें आ जाता है। इसके अलावा जो बहुत से हिंदू राष्ट्रवादी या गांधीवादी लोग हमेशा से चाहते थे कि हिंदू धार्मिक मूल्यों को सम्मिलित किया जाए, लेकिन उनको नहीं किया गया। एक नए रूप में संविधान को निर्मित करने का प्रयास किया गया, ठीक है, और मूल ढांचे जैसी संकल्पनाएं दी गई ताकि संविधान हमेशा से हमेशा जितने वर्ष आगे बढ़े उतना ही ज़्यादा मजबूत होता जाए। तो ये सारी चीज़ें मिलकर के ये दर्शाती है, ये तय करती है कि संविधान सभा की दार्शनिक पृष्ठभूमि क्या थी। आपका उत्तर जब आप लिखें तो आप शब्द सीमा का ध्यान रखते हुए इन सभी बिंदुओं को समाहित करने का प्रयास करें। अब आपकी कला यहीं पर दिखाई देती है कि आप उत्तर कैसे लिखते हैं।
मैं कोई आपको मॉडल उत्तर दूं उससे पहले आप इन चीज़ों को समझें। मैंने आपको सबसे पहले ये समझाया कि प्रश्न क्या है, प्रश्न को सही तरीके से समझा तो उत्तर भी दे देंगे। तो हमें केवल संविधान सभा अर्थात जो संविधान सभा में सम्मिलित लोग थे उनकी दार्शनिक पृष्ठभूमि पर बात करना है। उनका दर्शन कैसे बना, उन्होंने अपने दर्शन में जिन मूल्यों को जगह दी वो मूल्य कहाँ से आए, तो इसमें हमारे राष्ट्रीय आंदोलन का योगदान है। ठीक है, इसके अंतर्गत हमारे जो सदस्य हैं उनके व्यक्तिगत विचार सम्मिलित हैं। इसमें संविधान सभा में जो प्रतिनिधित्व की स्थिति थी वो सम्मिलित है। इसमें प्रजातांत्रिक अधिकारों की जो मांग की गई थी, जो नेतृत्व ने जो बड़े बड़े नारे लगाए थे ना संविधान में, संविधान सॉरी जो हमारा राष्ट्रीय आंदोलन हुआ उसमें, तो राष्ट्रीय आंदोलन के नारों को वाकई में वस्तुगत रूप में उसे वास्तविक बनाने का जो प्रयास है वो भी यहाँ पर दिखाई देता है। और इसके अतिरिक्त जो पश्चिमी संविधान है उनके जो तत्व थे उनका भी अध्ययन उन्होंने किया था, तो उनको भी लेने का उन्होंने प्रयास किया। और यही चीजें तो यहाँ आती है। दर्शन क्या है संविधान सभा का, दर्शन के आधार बिंदु क्या है, वो एक अलग चीज है। लेकिन संविधान सभा ने किस तरह से अपनी दार्शनिक सोच को विकसित किया या उन लोगों को किन किन चीजों पर प्रभाव उन पर रहा, उन चीजों पर यहाँ पर आपको बात करनी है। तो दार्शनिक पृष्ठभूमि पर आप उत्तर लिखिए और अपनी समझ को विकसित कीजिए। आपको प्रयास करना है, चाहे आपको आए या ना आए, लेकिन आपके प्रयास जरूर होने चाहिए, क्योंकि आपके प्रयास ही जो है आपके उत्तर लेखन की क्षमता को बढ़ाते हैं। कुछ छात्रों ने लिखा था कि सर ऐसे प्रश्नों के उत्तर समझ में नहीं आते, तो वो तभी समझ में आएंगे जब आप संविधान को थोड़ा बेसिक पढ़ लेंगे। और उसी के लिए जो है हमारा कोर्स आपके लिए है, R S junction application आप डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से, और वहां से हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जो मात्र सात सौ रुपये में आपको कंप्लीट पॉलिटी को कवर अप कराएगा। और इसके नोट्स भी आपको मिलेंगे, एक पूरी बुक भी मैं तैयार कर रहा हूँ जो भी आपको वहाँ पर नोट्स के रूप में मिलेगी। चलिए इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, मिलता हूँ अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद।